कौन सी equation? Einstein photoelectric equation. Einstein की जो Photoelectric equation है वो ये बताती है कि जब इलेक्ट्रॉन निकलेंगे किसी भी फोटोसेंसिटिव मटेरियल से तो उनकी काइनेटिक एनर्जी, सरफेस का जो वर्क फंक्शन होगा वो, और इंसिडेंट होने वाली लाइट की एनर्जी, इनमें रिलेशन कितना होगा, क्या रिलेशन होगा मतलब, ठीक है। तो रिलेशन क्या है देखो, इसको समझने के लिए मान लो कि ये कोई फोटोसेंसिटिव मटेरियल है जिसके ऊपर लाइट इंसिडेंट करने से इससे इलेक्ट्रॉन निकलते हैं, ठीक है। ये क्या हो गया, फोटोसेंसिटिव मटेरियल, और इसका वर्क फंक्शन है फाई नॉट, मतलब इस सरफेस के ऊपर मिनिमम, मतलब इस सरफेस से इलेक्ट्रॉन को निकलने के लिए मिनिमम कितनी एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है, फाई नॉट। अच्छा, फाई नॉट क्या होता है, तो फाई नॉट होता है वर्क फंक्शन और इसका फॉर्मूला होता है एच न्यू नॉट। याद है क्या, फाई नॉट इक्वल्स टू क्या लिख सकते हो, H nu naught. Nu naught क्या है, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। इस फ्रीक्वेंसी की लाइट इंसिडेंट करोगे तो इलेक्ट्रॉन निकल सकता है, इससे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी की लाइट इंसिडेंट करोगे तो और भी आसानी से निकल सकता है, इससे कम फ्रीक्वेंसी की लाइट आपने यूज़ करी तो इलेक्ट्रॉन नहीं निकलेगा। तो मान लो आपने थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से कुछ ज़्यादा फ्रीक्वेंसी की लाइट यहाँ पे इंसिडेंट की है और ये फ्रीक्वेंसी है न्यू। यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन घूम रहा था, उस इलेक्ट्रॉन को ये एनर्जी मिली, इलेक्ट्रॉन बाहर निकल गया, तो इसके पास क्या होगी, काइनेटिक एनर्जी होगी। कौन सी एनर्जी होगी? और मान लेते हैं कि ये मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी से जा रहा है, मतलब ये सरफेस का इलेक्ट्रॉन है और इसने अपने एनर्जी का कहीं भी कोई लॉस नहीं किया, तो सीधा एनर्जी इंसिडेंट होते क्या होगा, ये इलेक्ट्रॉन सरफेस से निकल जाएगा, मतलब कोई लॉस नहीं हुआ। तो हम एक इक्वेशन लिखते हैं, आने वाले जो फोटोन्स है, आने वाली जो एनर्जी है वो कितनी है, तो न्यू फ्रीक्वेंसी से जो फोटोन की एनर्जी बनेगी, कितनी एनर्जी का फोटोन आया होगा, वो एनर्जी होती है एच न्यू। और वो जो टोटल एनर्जी इलेक्ट्रॉन को मिली कितनी है वो एच न्यू, और ये एनर्जी दो पार्ट्स में डिवाइड हो रही है। इसका कुछ पार्ट तो इलेक्ट्रॉन को सरफेस से निकालने में खर्च हो गया, कितना, फाई नॉट। तो मैं लिखूंगा कि ये एनर्जी दो पार्ट्स में डिवाइड हुई, फाई नॉट में एक तो, और बाकी जो एनर्जी बची वो किसकी फॉर्म में है, काइनेटिक एनर्जी की फॉर्म में। तो बाकी की एनर्जी हो गई maximum kinetic energy of the electron. ये चीज़ समझ में आई क्या? इसी को हम क्या बोलते हैं, आइंस्टीन Photoelectric equation. इलेक्ट्रॉन को मिलने वाली जो टोटल एनर्जी है उससे दो काम होते हैं, एक तो इलेक्ट्रॉन सरफेस से बाहर निकलता है और बाकी जो बची कुची एनर्जी होती है वो किसकी फॉर्म में होती है, काइनेटिक एनर्जी की फॉर्म में होती है। अगर आपको ये पता है कि किसी भी फोटोसेंसिटिव मटेरियल से इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने के लिए अगर 10 इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी चाहिए, तो जब आप उस पर 15 इलेक्ट्रॉन वोल्ट का कोई फोटोन इंसिडेंट करोगे तो 15 इलेक्ट्रॉन वोल्ट में से 10 इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी इलेक्ट्रॉन को सरफेस से बाहर निकलने में लगेगी, वो खर्च हो जाएगी उसकी, और बाकी जो 5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी बचेगी वो किसकी फॉर्म में होगी, काइनेटिक एनर्जी की फॉर्म में होगी। इसका मतलब ज़्यादा फ्रीक्वेंसी की लाइट इंसिडेंट करते हो तो ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी के इलेक्ट्रॉन उस सरफेस से बाहर निकलेंगे। बात समझ में आ गई ना? क्योंकि work function of the surface fix है कि ये 10 इलेक्ट्रॉन वोल्ट चाहिए तो हर बार 10 ही चाहिएगा, चाहे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी की लाइट इंसिडेंट करो या कम, है ना। सरफेस से इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए तो जो वर्क फंक्शन की रिक्वायरमेंट है, जो मिनिमम एनर्जी की रिक्वायरमेंट है वो तो फिक्स है, तो फाई नॉट तो कांस्टेंट है यहाँ पे किसी भी फोटो सेंसिटिव मटेरियल के लिए। जैसे मान लो अगर मैं सिल्वर के लिए देखता हूँ तो ये वैल्यू उसके लिए अलग होगी, कॉपर के लिए अलग होगी, लेकिन एक मेटल सरफेस के लिए कांस्टेंट होती है। जैसे कॉपर का चाहे आप कोई भी सरफेस ले लो, कॉपर के लिए ये जितना भी होगा कांस्टेंट होगा, है ना। अलग-अलग मटेरियल के लिए अलग-अलग होगी, लेकिन किसी एक मटेरियल के लिए तो फिक्स ही होगा कि इस सरफेस से अगर इलेक्ट्रॉन निकालना है तो हमेशा इतनी एनर्जी मिनिमम आपको देनी ही देनी पड़ेगी, ठीक है। इस इक्वेशन को आप दो तीन और तरीके से लिख सकते हो। कैसे लिख सकते हो? वर्क फंक्शन को हमने पढ़ा था कि जो वर्क फंक्शन है फाई नॉट, उसको हम लिख सकते हैं E V naught, sorry H nu naught, ये तो ऊपर लिखा हुआ भी है, ठीक है। ये जो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी है इसको हम लिख सकते हैं, ये जो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी है इसको क्या लिख सकते हैं, maximum kinetic energy equals to E V naught. जो वर्क फंक्शन है उसको लिख सकते हो एच न्यू नॉट। जो maximum kinetic energy of the photo electrons हैं उनको क्या लिख सकते हो, ई वी नॉट लिख सकते हो। तो ये इक्वेशन आप ऐसे भी लिख सकते हो, मतलब ये दूसरे तरीके से लिखी जा सकती है, H nu equals to H nu naught plus E V naught लिख सकते हो ऐसा। मतलब मन में आए वैसे इसको कन्वर्ट कर लो। आप चाहो तो इसको काइनेटिक एनर्जी की फॉर्म में लिख लो, काइनेटिक एनर्जी, ठीक है, इसको एच न्यू नोट लिख लो, इसको फाई नोट भी लिख सकते हो। ये टोटल एनर्जी है। तो ये इक्वेशन तो एक ही है, लेकिन इसको आप जैसे लैम्डा में कन्वर्ट करना चाहो, लैम्डा के टर्म्स में, तो न्यू को क्या लिख सकते हो, सी बाई लैम्डा। इधर न्यू नोट को क्या लिख सकते हो, C by lambda naught. Lambda naught क्या होता है, threshold wavelength plus E V naught लिख दिया। तो जैसे आपकी मर्जी हो वैसे इसको कन्वर्ट कर लो, क्योंकि अलग-अलग टाइप के न्यूमेरिकल्स में, अलग-अलग टाइप के क्वेश्चंस में कभी आपको फ्रीक्वेंसी पूछेंगे, कभी वेवलेंथ पूछेंगे, तो कुछ भी पूछे आप इजीली इससे कैलकुलेट कर सकते हो। इक्वेशन तो एक ही है, समझ रहे हो, total energy equals to kinetic energy plus work function. Energy conservation law लिखा है मैंने ये कि टोटल एनर्जी कंजर्व्ड है, जितनी एनर्जी मिली उसका कुछ पार्ट वर्क फंक्शन की फॉर्म में खर्च होगा और कुछ पार्ट काइनेटिक एनर्जी की फॉर्म में इलेक्ट्रॉन के पास रहेगा। एनर्जी कंजर्वेशन लॉ यही तो होता है, total energy of the system क्या रहनी चाहिए, कंजर्व्ड। बात समझ में आई क्या? ठीक है, तो इसको क्या बोलते हैं, आइंस्टीन Photoelectric equation बोलते हैं, ठीक। कई अलग-अलग तरीके से इसको लिख सकते हो, जैसे मन में आए वैसे लिख लेना, कोई दिक्कत नहीं है क्वेश्चंस के हिसाब से। अब मैं आपको एक ग्राफ बना के बताता हूँ, फ्रीक्वेंसी और किसके बीच का ग्राफ बनेगा, स्टॉपिंग पोटेंशियल के बीच का ग्राफ। फ्रीक्वेंसी और स्टॉपिंग पोटेंशियल के बीच का ग्राफ मैं ड्रॉ कर रहा हूँ according to Einstein photoelectric equation. ये तो हो गई फ्रीक्वेंसी, न्यू से इसको रिप्रेजेंट करेंगे, और वाई एक्सिस पे क्या लेना है अपन को, वाई एक्सिस पे लेना है स्टॉपिंग पोटेंशियल। कौन सा पोटेंशियल, स्टॉपिंग पोटेंशियल, देखो फ्रीक्वेंसी को जीरो से इंक्रीज करेंगे तो एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी पे जो इलेक्ट्रॉन है वो निकलने स्टार्ट होते हैं, तो ये वाला पॉइंट मिलेगा, इसको बोलते हैं न्यू नोट। फिर ग्राफ स्ट्रेट लाइन बनता है, ये भी आपको पता है क्यों बनता है स्ट्रेट लाइन, क्योंकि अगर मैं फ्रीक्वेंसी और स्टॉपिंग पोटेंशियल में रिलेशन देखूं तो मैं लिख सकता हूं, देखो मैंने लिखा टोटल एनर्जी जो इंसिडेंट हुई सरफेस पे एच न्यू है, ये बराबर होगी work function plus maximum kinetic energy of the photo electrons. और मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी को क्या लिख सकते हो, ई वी नोट लिख सकते हो। अब मैंने वाई एक्सिस पे क्या लिया हुआ है, स्टॉपिंग पोटेंशियल, जिसको मैं वी नोट के सिंबल से रिप्रेजेंट करूंगा। एक्स एक्सिस पे क्या लिया हुआ है, फ्रीक्वेंसी। तो मैं इसको थोड़ा सा फॉर्मूले को रीअरेंज कर रहा हूँ। देखो E V naught equals to मैं लिख देता हूँ H nu minus phi naught, और ई से डिवाइड कर दूंगा दोनों साइड में, तो वी नॉट इक्वल्स टू क्या बन गया, H nu upon E minus phi naught upon E. समझ में आया? अगर मैं इस इक्वेशन को एक स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन से कंपेयर करूं तो मैं क्या देख रहा हूं, वाई एक्सिस पे मैंने क्या लिखा है, वी नॉट, तो इसकी जगह वाई लिख देता हूं एक बार, ठीक है। एक्स एक्सिस पे क्या लिया है, फ्रीक्वेंसी, तो इसको मैं एक्स लिख रहा हूं यहाँ पे, तो एच अपॉन ई बच जाएगा, है ना। और अच्छा मैं इसको कंपेयर करने के लिए y equals to M x plus c लिख देता हूँ पहले। कंपेयर करके बताओ कि y की जगह कौन आ रहा है, वी नॉट, और x की जगह कौन आ रहा है, फ्रीक्वेंसी। तो slope of the line m की जगह कौन आ रहा है, स्लोप ऑफ द लाइन की जगह आ रहा है एच अपॉन ई। और ये जो c होता है, c मतलब इंटरसेप्ट, जहाँ पे वो स्ट्रेट लाइन वाई एक्सिस पे कट करने वाली है, वो क्या आ रहा है, तो c यहाँ पे आ रहा है minus phi naught upon E, क्योंकि यहाँ तो प्लस होता है, ये माइनस, इसका मतलब फाई नॉट ये वाली वैल्यू नेगेटिव होनी चाहिए, तो ये अपने पास में वैल्यू आ गई। तो यहाँ पे जो ग्राफ बनेगा उसमें ये जो ग्राफ का स्लोप होगा ये किसके बराबर होगा, ये स्लोप बराबर होना चाहिए एच अपॉन ई के। और ये जो इंटरसेप्ट करेगी लाइन वाई एक्सिस पे, ये कहाँ पे इंटरसेप्ट करेगी, minus phi naught upon E पे, ये वाला ग्राफ बनता है। तो इसलिए हम इस टाइप से इसको लिखते हैं। अगर आप Photoelectric equation के अकॉर्डिंग, ये जो Photoelectric equation है ना आइंस्टीन की, इसको अगर आप एक स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन से कंपेयर करोगे तो आप क्या देखते हो कि ये जो स्ट्रेट लाइन है इसका स्लोप तो होगा एच अपॉन ई, और ये कहाँ पे इंटरसेप्ट करेगी वाई एक्सिस पे, minus phi naught upon E पे। तो ग्राफ के अंदर ये पॉइंट मार्क करते हैं अपन। ये डॉटेड लाइन से इसलिए दिखाया क्योंकि ये ग्राफ एक्चुअल में होता नहीं है, इतना पोर्शन नहीं होगा ना, ग्राफ तो यहाँ से स्टार्ट हुआ, फिर आगे फ्रीक्वेंसी भी, इस फ्रीक्वेंसी से पहले तो कोई आपको फोटो इलेक्ट्रिक करंट या स्टॉपिंग पोटेंशियल कुछ आपको रखना ही नहीं है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन एमिट ही नहीं होते। थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी के बाद में फ्रीक्वेंसी बढ़ाने पे स्टॉपिंग पोटेंशियल बढ़ेगा, तो ग्राफ यहाँ से स्टार्ट हुआ, इसलिए इसको डॉटेड लाइन से ही शो करना है। एक और ग्राफ बना सकते हो आप, है ना। इस बार जो मैं ग्राफ बनाऊंगा इसी इक्वेशन के अकॉर्डिंग बनाऊंगा, लेकिन इस बार मैं क्या करूंगा, काइनेटिक एनर्जी और जो फ्रीक्वेंसी है, इनके बीच का ग्राफ बनाऊंगा। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम, ठीक है। ग्राफ क्या बनेगा देखो इस बार, इस बार वाई एक्सिस पे क्या लेना है अपन को, काइनेटिक एनर्जी, ये इक्वेशन है, इसी को सेट करके आपको ये चीज़ भी फाइंड करनी है। ये मैंने लिया इधर काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम और इधर लिया फ्रीक्वेंसी, ठीक है। ये जो देखो फ्रीक्वेंसी और काइनेटिक एनर्जी के बीच का ग्राफ है, इसलिए मुझे इक्वेशन में काइनेटिक एनर्जी भी रखनी है और फ्रीक्वेंसी भी रखनी है। अच्छा, यहाँ पे जो इक्वेशन बनी इसमें आप वाई एक्सिस पे क्या ले रहे हो, काइनेटिक एनर्जी, तो काइनेटिक एनर्जी को अलग कर लो, इधर ले आओ और इसको उधर ले जाओ, यानी H nu minus phi naught. समझ में आई? अब एक चीज़ बताओ, वाई एक्सिस पे क्या लिया है, काइनेटिक एनर्जी, एक्स एक्सिस पे क्या लिया है, कंपेयर कर लो, वाई एक्सिस पे काइनेटिक एनर्जी, एक्स एक्सिस पे फ्रीक्वेंसी, तो एम की जगह कौन आ रहा है, स्लोप ऑफ द लाइन की जगह कौन आ रहा है, एच आ रहा है, स्लोप ऑफ द लाइन की जगह कौन आया और सी की जगह कौन आ गया, माइनस फाई नॉट। ग्राफ कैसा बनेगा, ग्राफ न्यू नॉट से स्टार्ट होगा, आगे स्ट्रेट लाइन रहेगा, पीछे यहाँ पे इंटरसेक्ट करेगा वाई एक्सिस पे, ये वाला पॉइंट होगा minus phi naught, slope of the line क्या होगा, अरे बोलो एच। क्या एच कांस्टेंट वैल्यू होती है, एच क्या है, प्लांक कांस्टेंट। इसका मतलब जितने भी ग्राफ बनेंगे, चाहे किसी भी फोटो सेंसिटिव मटेरियल के लिए बना लो, उनका स्लोप हमेशा बराबर ही आएगा। जैसे एक मटेरियल ए है उसके लिए ग्राफ ई हो गया, तो एक मटेरियल बी है उसके लिए ग्राफ ई हो गया, एक सी है उसके लिए ग्राफ ये बन गया। तो इन सब में रिलेशन क्या है कि इन सब का स्लोप सेम ही आता है। स्लोप क्या आएगा, सेम। क्यों आएगा सेम, क्योंकि एच क्या है, प्लांक कांस्टेंट, जो कि कांस्टेंट है। और पहले वाला जो ग्राफ बनाया था कौन सा वाला, स्टॉपिंग पोटेंशियल और फ्रीक्वेंसी के बीच में, उसमें भी स्लोप कांस्टेंट था, उसमें था slope H upon E, E मतलब चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन है ना, तो वो भी एक कांस्टेंट वैल्यू है। इसका मतलब उसमें भी ग्राफ ऐसे पैरेलली बनाएंगे, इनमें स्लोप कांस्टेंट रहेगा। आया समझ में?